हलो फ्राइंड आपके अपनों डुशनले ट्रीक बूटर स्वागत है केमरा चल लाए तो मुनी से कह रही हूं ना तो घर में पयाज ना अधरक है ना लेशन ना टमाट्वड़ी यह यह और इन जोले दैए फ्लाई या नहीं पानी में पिंगवे देए तो देखा दोस्तों कभी किसी भी समय इस तरीके इगनोपत आपके सामने आ सकते हैं और अगर अपनी बेज़िती ना कराना चाहते हैं अगर आप अपनी बेज़िती से बसना चाहते हो तो जल्दी जल्दी इस डिस्क को दरूँ सीख लिए जिसमें अप्याज अधरक कुछ भी प्रियोग कि अगर बहुत ही बहतरी न्चोले बने यानि कि छोले बनाने की एक और नाइट्रे जिसमें कोई भी चीज का प्रियोग ना करें और जाहिर सी बात है छोले में तो कुछ ज्यादा छोला बनाना क्टिन काम भी लगता लोग क्योंकि ज्यादा तर चीज़ों डाली जाते हैं लेकिन आजम एक ऐसा फंडल आए जिसमें आप कुछ भी ना डालें फिर भी आपके छोले परफेक्ट और बैसे बनेंगे जैसे जो है उसमें प्याज तमाटर हर्यमिन डाल नाते हैं जैसे बनाना इस बनाना सुरू करते हैं नोट कर लेते इसका इंग्रीटिंग्स आला की ज्यादा टो नहीं है लेगन की ज्यांदा तो नोट करी लेते और अघर-एस पसंद आये तो इसे लाइक और शेयर करें और अब छोले मसाला है लवग तीन चम्मच और इसमें सारे मसाले मिक्स होते हैं इसलिए मैंने कोई और मसाला नहीं लिया है। आप ध्यान रखें तीन चम्मच से कमना लें तेल है लगवग दो बड़ी चम्मच चाय पत्ती है एक चम्मच नमक स्वाद के अनुसार पानी लगवग डेड़ ग्लास चलिए बनाना शुरू करते हैं अब छोले कोकर में डाल देते हैं और इसमें पानी डाल देंगे इसी पानी को ग्रेवी में यूज करेंगे और इसमें नमक डाल देते हैं स्वाद के नसार और चाय की पत्ती को बंद कर डाल देते हैं इसको लगवग तीन-चार सीटी आने तक पकाते हैं छोले अच्छी तरीक कोक हो जाए चलिए अब छोले च करेंगे नियुक्त ही अच्छी तरीके से पख चुक एंगे घ्याइश की फ्लम कॉन कर लेते हैं और इसमें दो चंबलम ऑब तेल आड़ कर देते हैं हुआ तिल गर्म हो गया है ने जीरा कर दिते हैं में चंबल जीरा है और मैंने थोड़ा तीखे की वेज़े से आधा चमच लारमिस पाउडर भी डाला है और यह छोले मसाला, आप ज़्यादा देर छोले मसाले को न भूने नहीं तो इसका स्वाथ थोड़ा अच्छा नहीं आएगा, चले उसे पानी एड़ कर देते थोड़ा सा पानी एड़ किया है, इससे मसाला अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाएगा और ग्रेवी भी थोड़ी थिक होने लगेगी इसमें एक बाप फिर थोड़ा सा पानी डाला, और फिर इसको जो है, मसाले को भून लिया तेल छोड़ने तक मसाला भूनना है, एक ही का, तेल छोड़ने लगा है मसाला, अब मसाला हमारा परफेक्ट तरीके से भून चुका है, अब इसमें छोले एड़ कर देते हैं, छोले का कलर भी जो है, चाई की पत्ती की बज़े से अच्छा आया हुगा है, और इसको इसमें अच्छी तरीके से मिला लेते हैं, छोले को, देखेगे, बहुत अच्छा कलर आया है, और इसमें छोले का बचा हुए पानी बैट कर देते है, बहुत अच्छा कलर आया है, छोले मसाले में सभी इंक्रीडिंग्स होते है, कि अब इसको डख कर जो है लगों पांस मूटे तो बकाते हैं चेक करते हैं अभी ग्रेवी नहीं पकिविए कि अभी इस पर जाग है चले इसको फिर कवर कर देते हैं दो तीम मिनट के लिए चले चेक करते हैं देखे छोले बहुत यह पके हुए और बहुत यह अच्छे बने हुए इसको थोड़ा मिसल देते हैं इससे किया है यह छोले ग्रेवी को और थिक कर देंगे आप चाहें बिना मिसले भी डाल सकते हैं चले इसमें धनी आइट कर देते हैं छोले बनके तयार है अब गैस की फिलम बंद कर देते हैं और इसे एक बावल में नकाल लेते हैं छोले तैयार हैं बहुत ही पर्फेक्ट छोले बने हुए चलिए इसमें जो है प्याज के लच्छे लगा देते हैं और धनिया उपर से मैंने पनीर गिश दिया बहुत अच्छे छोले बने हुए आप जरू घर पर ट्राई करिएगा अगर यह रैस्पी पसंद आये तो लाइक ओजिया जरू करें और हम्मेन चेजल केया लगा और अभी दाग हमारे चेनल को सब्सक्राइब नहीं चैनल है तो सब्सक्राइब जरू करें और सब्सक्राइब करते समय घंटे को जरू रंग दें ताकि नए नी रैस्पी आप तक स अबसे पहले पहुंसे के